और सब्सक्राइबर्स कैसे हो? अरे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया क्या यार? इतनी मेहनत पर पानी फेर दिया। चलो फटाफट सब्सक्राइब करो यार।
कर दिया सर, चलो अब पढ़ाओ।
दोस्तों, फोन पे इंडिया में UPI transactions के मार्केट शेयर में टॉप पोजीशन पर बैठा हुआ है। करंट में भारत में जितना भी UPI ट्रांजैक्शन होता है उसका 47% फोन पे के द्वारा होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे UPI transactions के बारे में डिटेल्ड वीडियो एनालिसिस। मैं हूं विनय चौहान और अगर आप current, general, economic and banking awareness पर अपडेट रहना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल से जरूर जुड़ें, क्योंकि यहां आपको मिलेगी हर एक इस टाइप के टॉपिक पर डिटेल्ड वीडियो एनालिसिस। और आज हम बात करेंगे UPI market share के बारे में। UPI, जिसका कि फुल फॉर्म है unified payment interface, एक ऐसा immediate real time payment system जो कि इंस्टेंटली मोबाइल प्लेटफॉर्म के थ्रू एक खाते से दूसरे खाते में पैसा भेजने का काम करता है। तो UPI, जैसा कि नाम है unified payment interface, तो ऐसा मोबाइल इंटरफेस, ऐसा मोबाइल प्लेटफॉर्म जो कि एक ही मोबाइल एप्लीकेशन में ऑलमोस्ट सारी की सारी बैंक से पेमेंट करने के लिए अलाउ करता है, यानी कि सारी की सारी बैंक का यूनिफाइड पेमेंट सिस्टम। सीधे शब्दों में बोले तो तुम्हारा खाता किसी भी बैंक में हो, तुम UPI एप्लीकेशन डाउनलोड करो और तुम किसी भी बैंक से किसी भी बैंक को इंस्टेंट पेमेंट कर सकते हो। तो है ना ये बिल्कुल रापचिक आइडिया। ये रापचिक idea National Payment Corporation of India NPCI ने RBI और इंडियन बैंक एसोसिएशन IBA के साथ मिलकर डेवलप किया था। तो UPI के कुछ की फीचर्स इस तरह से हैं। यह IMPS यानी कि इमीडिएट पेमेंट सर्विसेज के थ्रू इंस्टेंटली फंड ट्रांसफर करती है। सेकंड, ये डिजिटल पेमेंट सर्विस है और 24/7 यानी कि 24 घंटे और पूरे हफ्ते सातों दिन, चाहे संडे हो चाहे दिवाली हो, हर दिन काम करती है। थर्ड, एक ही मोबाइल एप्लीकेशन से सारे के सारे खाते एक्सेस कर सकते हैं, बस मोबाइल नंबर सब खातों में सेम होना चाहिए। और इसमें कई सारे पेमेंट मेथड होते हैं, जैसे कि एक तो आप मोबाइल नंबर से लिंक खाते में पैसा भेज सकते हैं, यानी कि आपको जिस दोस्त के खाते में पैसे भेजने हैं उसका मोबाइल नंबर डाला और पैसे भेज दिए। दूसरा, जैसे कि टिंकू कोटक @UPI, ऐसे वर्चुअल एड्रेस डाल के पेमेंट भेज दिया। तीसरा, QR code scan करके पैसा भेज सकते हैं, जैसे कि आप दुकान गए, बर्गर खा लिया, वहीं दुकान में पेमेंट के लिए QR code चपका हुआ है। कुछ ऐसे आपने अपना UPI payment app खोला, QR code scan किया और पैसे भेज दिया।
चौथा, आप bank account number, IFSC code, account name डालकर भी पैसा भेज सकते हैं। तो ये तो था दोस्तों UPI। अब देखते हैं UPI के मार्केट शेयर के बारे में। तो दोस्तों बीते अगस्त मंथ में UPI के टोटल भारत में 3.55 बिलियन UPI transaction हुए हैं, यानी कि total 355.55 crore number of UPI transactions हुए हैं और उनमें से 1.62 बिलियन यानी कि 162 crore number of transactions PhonePe के द्वारा किए गए हैं, जो कि पूरे ट्रांजैक्शंस का अराउंड 45% है। इसके बाद दूसरे नंबर पर है Google Pay, जिसने कि 1.24 बिलियन ट्रांजैक्शंस को अंजाम दिया है, जो कि 38% है टोटल ट्रांजैक्शंस का। इसके बाद तीसरे नंबर पर आता है पेटीएम, जिसका शेयर मात्र 8.81% है। तो ये जो बिग थ्री हैं, यानी कि तीनों मिला के almost 88% of market share cover करती हैं। इसके अलावा जो छोटे मोटे UPI players हैं वो कर लेते हैं थोड़ा बहुत काम। तो दोस्तों I hope UPI क्या है, कैसे काम करती है, ये बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो kindly like, share and subscribe. Thanks for watching.